भारते महिला क्रिकेट वांडे टीम की कप्तान मिताली राज अपना 38 जन दिन मना रही है लंबे समय तर भारते टीम की कप्तान रहने वाली मिताली राज को अगर महिला क्रिकेट टीम का सचिन देंदूल कर कहा जाए तो गलत नहीं होगा क्योंकि उनके आकड़े लाजवाब हैं ऐसे आकड़े महान भारतिय बल्ले बाद सचील तेंदूलकर के नाम पर भी दर्ज हैं दोनों में एक समानेता ये भी है कि दोनों ही भारतिय दिकजों ने दो दशक से जादा समय तक अंतर राश्ट्य क्रिकेट में अपना दंखम दिखाया है दाएहाथ की बल्ले बाद मिताली राज 3 दिसंबर 1982 को राजिसान के जोद कुल में जन्मी थी उन्होंने जून 1929 में अपना पहला अंतर राश्ट्य वन डे माच खेला और इसके बाद से वे लगातार आर्थी क्रिकेट टीम के लिए मुकाबले खेलती आ रही है महेच 16.5 साथ की उम्र में मिताली राज ने अंतर राश्ट्य क्रिकेट में अपना कदम रखा उस समय लड़कियों के लिए क्रिकेट एक अभिश्याप की तरह हुआ करता था खास कर उन लड़कियों के लिए लेदर की गेन पत्थर का गोला हुआ करती थी क्यूंकि उनको उस गेन से खेलने की आदत नहीं थी लेकिन मिताली राज ने इसे ही अपना करियर चुना ठीक वैसे ही जैसे सचिन तेंदूलकर ने साल 1988 में लगबग इतनी ही उमर में अपना इंटरनाशनल डेब्यू किया था मिताली राज डांस की दिवानी थी लेकिन उन्होंने दुनिया भर की गेन बाजी को अपने बल्ले की धुन पर डांस कराने में कोई कसर नहीं छोड़ी 21 साल के बाद अगर उनके आकडों पर गौर किया जाए तो ये बड़ी हैरान कर देने वाली बात है एक महिला के लिए इतने लंबे समय तक क्रिकेट देलना असान नहीं है